खुदावंद के अज़ीम जलाली और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मेरा नाम स, मैं Sadaf Adnan district president women wing Faisalabad minorities alliance Pakistan. मैं कल 11 अगस्त योम अकलियत के दिन पर होने वाली रैली जिसमें Islamabad police ने हम पर तशद्दुद किया पुरज़ोर मज़म्मत करती हूँ। और मैं आपको बताना चाहती हूँ ये जवाब उनके लिए है जो मेरे फ्रेंड दोस्त और मेरे साथी जिन्होंने व्हाट्सएप पे और मैसेंजर पे मुझे कहा आपकी सेहत ठीक नहीं थी, आपको वहाँ पर रैली में शिरकत नहीं करनी चाहिए थी। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मैं एक मैपियन हूँ और मैं पूरी कौम की माओ, बहनों, बेटियों की आवाज़ हूँ। मैं कोई आम खातून नहीं थी जिसे रैली में शिरकत नहीं करनी चाहिए थी। और मैं ये बताना चाहती हूँ कि जिस वक़्त पुलिस अहलकारों ने चेयरमैन साहब पर धावा बोला, उस वक़्त मैं चेयरमैन के बिल्कुल साथ खड़ी थी। तो जैसे ही उन्होंने चेयरमैन साहब का कॉलर पकड़ा, चेयरमैन साहब को थप्पड़ मारे और उन्हें घसीटना शुरू किया तो उनके पुलिस अहलकारों के धक्कों की वजह से उन्होंने मेरे बाजू खींचे, उन्होंने मुझे धक्के दिए और मैं नीचे गिर गई। और चंद हफ़्ते पहले ही मेरी सर्जरी हुई थी, जैसे कि रिपोर्ट आप लोगों के सामने है, ये डॉक्टर की डिस्क्रिप्शन है, जो मैं जब वहाँ से लौटी तो आज मैं हॉस्पिटल गई थी डॉक्टर के पास, जिसकी वजह से मैं नीचे गिर गई और मेरे स्टिचेस जो हैं वो हिल गए। और मैं बताना चाहती हूँ कि कल Islamabad police ने गुंडागर्दी की, बदमाशी की, हमें मारा, हमारी बेटियों को जलील किया और हमें उन्होंने लाकानूनियत को दिखाया और शो किया कि जब भी पाकिस्तान में अकलियतें जो हैं वो अपने हक़ के लिए बाहर निकलेंगी तो हम इनकी माओ बहनों बेटियों को जलील करेंगे। इन्होंने हमें डराया, धमकाया ताकि हम दोबारा बाहर ना निकलें। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि आपके इस टॉर्चर से ना तो हम डरे हैं, ना ही घबराए हैं। आपको पता है कि हम मौके पर वहाँ पर मौजूद रहे। मेरी बहनें, मेरी माएँ, मेरी बेटियाँ मेरे साथ वहाँ सड़क पर बैठ के हम एहतजाज करती रहीं और हम आपके इस दावे से, इस तशद्दुद से डरने वाले नहीं हैं, बल्कि हम दुगनी पावर से पुरअज़्म होकर उभरेंगे। और मैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से और अहले आला अहदेदारानों से ये अपील करती हूँ कि हमारे साथ होने वाले जुल्म, जबर और तशद्दुद का जो है वो इंसाफ किया जाए और इस इस पुलिस की इस जो गुंडागर्दी है इसे बेनकाब किया जाए। बहुत शुक्रिया।